Congratulations guys, I am Pratiksha and welcome to online study bites. तो आप लोग पेपर वन क्लियर कर चुके हैं और अब टाइम है सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा का। तो कल से यानी कि 6 दिसंबर से ये प्रक्रिया स्टार्ट हो रही है आवेदन की प्रक्रिया जो सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2019 के लिए है। आप दोपहर 12 बजे से आवेदन पत्र भर सकते हैं, लेकिन उससे पहले महत्वपूर्ण दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। अगर आप उन्हें देख लेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। जो डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए फॉर्म फिल करते समय वो आप अपने पास पहले से ही कंप्लीट करके रखेंगे, जिससे कि आप आसानी से फॉर्म फिल कर पाएँ। और आप फॉर्म फिल करते समय ये ध्यान रखिएगा जो आपका नेटवर्क हो वो बहुत अच्छा हो, तो आपको फॉर्म फिल करने के बाद जब सबमिट करते हैं तो उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलिए देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण दिशा निर्देश के कैसे फॉर्म फिल करना है।
तो फ्रेंड्स, अब आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर। प्लेलिस्ट में जाके डाउनलोड कीजिए अनअकैडमी लर्निंग ऐप और सर्च कीजिए Pratiksha Acharya. तो वहाँ पा सकते हैं आप सभी अपडेट्स मेरे कोर्सेज के बारे में, देख सकते हैं मेरे सारे लेसन्स और स्लाइड्स डाउनलोड करके देख सकते हैं उनको ऑफलाइन। तो अभी कीजिए डाउनलोड अनअकैडमी लर्निंग ऐप।
पहले एक बात और बता दूं कि आपको फॉर्म फिल करने के लिए अब आपको यूपी बेसिक एजू बोर्ड की साइट पर नहीं जाना है। इसके लिए एक नई वेबसाइट तैयार की गई है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आप डिस्क्रिप्शन पर लिंक पर क्लिक करके भी डायरेक्ट आवेदन पत्र भरने की जो प्रक्रिया है, सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा की जो वेबसाइट है उस पर पहुंच सकते हैं। और ये जो लास्ट डेट है वो 20 दिसंबर है, तो आपको 20 दिसंबर शाम 6 बजे से पहले पहले अपना रजिस्ट्रेशन किसी भी हाल में कर लेना है। तो 3 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी 2018 यूपी टेट पेपर वन में पास हुए हैं, तो वह तो अप्लाई करेंगे ही। साथ ही 2017 के यूपी टेट पेपर वन और सहायक शिक्षक परीक्षा में जो रह गए थे, यूपी टेट पेपर वन में तो क्लियर हो गए थे, लेकिन Sahayak shikshak bharti परीक्षा में कुछ मार्क्स से रह गए थे, तो वह भी इस परीक्षा में शामिल होने जा रहे हैं। साथ ही कुछ सीटेट के अभ्यर्थी भी हैं जो इस परीक्षा में शामिल होंगे। तो सब कुल मिला के 5 लाख से अधिक अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। तो बहुत बड़ी संख्या में अभ्यर्थी इस पेपर को देने जा रहे हैं, तो आपका जो टक्कर है, आपका जो कंपटीशन है वो बहुत ज़्यादा है। तो अपनी तैयारी को बहुत अच्छे से बनाए रखें।
तो चलिए देख लेते हैं दिशा निर्देश। के साथ साथ सबसे पहले हम देखेंगे कि किस तरह से आपको आवेदन पत्र भरना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको ज़रूरत पड़ेंगे। तो सेम आवेदन ये वैसा ही है जो आपने यूपी टेट के लिए फिल किया था और वही डॉक्यूमेंट्स ही इसमें आवश्यकता पड़ने वाली है। तो सबसे पहले आप देख पाएंगे यहाँ पर आपको सभी प्रविष्टियाँ कैपिटल लेटर्स में फिल करनी है, अंग्रेजी भाषा के कैपिटल लेटर्स में, यानी कि कैपिटल लेटर्स कौन से होते हैं, इस तरह से जो लिखे जाते हैं, इन्हीं में फिल करनी है। दूसरा आप देखेंगे यहाँ पर क्या-क्या है। तो सबसे पहले है अभ्यर्थी का नाम, तो यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, कैपिटल लेटर्स में है। माता का नाम, पिता का नाम, गृह जनपद नाम व पता, थाना सहित। और हर एक प्रविष्टि को आप ध्यान से भरें, कोई भी गलती अगर हो जाती है तो बाद में आपको संशोधन का मौका नहीं मिलने वाला है। तो अगर आपने यूपी टेट में थोड़ी बहुत गलती कर दी थी और आपका एडमिट कार्ड आ गया तो आप बहुत लकी रहे होंगे, लेकिन ये गलती अब दोबारा नहीं होनी चाहिए। तो बहुत ध्यान से आप इन प्रविष्टियों को फिल करें। तो गृह जनपद का नाम व पता, थाना भी आपको लिखना है कि किस थाने के अंतर्गत आता है और पिन कोड सहित लिखना है। पत्र व्यवहार का पता आपको यहाँ लिखना है। देन टेलीफोन नंबर लिखना है, मोबाइल नंबर लिखना है। टेलीफोन नंबर नहीं है तो उसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं, लेकिन मोबाइल नंबर आपको लिखना कंपलसरी है, क्योंकि इस फॉर्म को फिल करने के बाद आपके पास आने वाला है एक ओटीपी और उस ओटीपी से ही आप अगली प्रक्रिया पर पहुंचेंगे। तो विवाहित महिला अभ्यर्थी अपने पति का नाम यहाँ पर फिल करें। जन्मतिथि जो आपके हाई स्कूल के प्रमाण पत्र पर लिखी है वही आपको जन्मतिथि भी फिल करनी है। लिंग, वर्ग कौन सा है, ध्यान से वर्ग भी आप फिल ज़रूर करें। विकलांग हैं तो हाँ या ना में जवाब दें। प्रमाण पत्र के आधार पर विकलांगता का प्रतिशत भरें। विशेष आरक्षण है तो वो भी लिखें। विषय वर्ग लिखें, कौन सा वर्ग है, विज्ञान या कला। प्राप्त की गई प्रशिक्षण योग्यता आपको लिखनी है कि आपने कौन-कौन सी योग्यता आपने ली है। स्पेशल बीएड है, बीएड है, डीएलएड है, बीटीसी है, तो जो भी आपकी प्रशिक्षण योग्यता है वो आपको यहाँ पर फिल करनी है। उसके बाद प्राथमिक स्तर की शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण होने वाले बोर्ड का नाम, अगर आपने प्राइमरी यूपी टेट क्लियर किया है तो आप यूपी टेट लिख सकते हैं और अगर आपने प्राइमरी सी टेट क्लियर किया है तो आप प्राइमरी सी टेट क्लियर लिख सकते हैं।
नेक्स्ट जो है उसमें आपको लिखना है हाई स्कूल इंटरमीडिएट स्नातक प्राप्त की गई प्रशिक्षण योग्यता, प्राथमिक स्तर की शिक्षक पात्रता परीक्षा का विवरण। तो यहाँ पर आपको हाई स्कूल बोर्ड एवं कॉलेज और विश्वविद्यालय का पूरा नाम लिखना है। बोर्ड और कॉलेज और विश्वविद्यालय का पूरा नाम लिखना है, ये ध्यान रखिए। उत्तीर्ण होने का वर्ष आपको यहाँ लिखना है, अनुक्रमांक डालना है, प्रमाण पत्र क्रमांक डालना है। तो हाई स्कूल के आप देखेंगे मार्कशीट पर अनुक्रमांक होगा, प्रमाण पत्र होगा, उस पर क्रमांक होगा, अंक पत्र पर भी आपने क्रमांक भरा होगा। तो वही डिटेल्स भरनी है जो आपने यूपी टेट में भरी थी, लेकिन यहाँ पर आपको यूपी टेट का विवरण भी भरना है। और प्राप्त की गई प्रशिक्षण योग्यता भी आपको यहाँ फिल करनी है। यदि आवेदक के पास अंक पत्र प्रमाण पत्र क्रमांक नहीं है तो आवेदक ऑनलाइन आवेदन पत्र में अंक पत्र प्रमाण पत्र क्रमांक के स्थान पर एन ए लिख सकते हैं। अगर आपके पास प्रमाण पत्र क्रमांक नहीं है तो आप एन ए लिख सकते हैं, लेकिन आपको कोई भी प्रविष्टि गलत नहीं फिल करनी है, ये ध्यान रखना ज़रूरी है, क्योंकि इस प्रविष्टियों के आधार पर ही जब आपका सिलेक्शन हो रहा होगा, यानी कि आप पास हो जाएंगे, तो आपके डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाएंगे और वो इन्हीं फॉर्म के आधार पर आप जो वेरिफिकेशन होगा, मिलान किया जाएगा। अगर कोई भी गड़बड़ी दिखती है तो आप इस नियुक्ति से बाहर हो सकते हैं। तो इसीलिए कोई भी प्रविष्टि में कैसी भी गलती करने का मौका ना दें और प्रविष्टियों को सही से भरें। यहाँ पर फोटो पहचान पत्र का प्रकार भरना है तो वही फोटो पहचान पत्र भरने हैं, यानी कि आप Aadhaar card sorry Aadhaar card नहीं है, आप या तो पैन कार्ड की भर सकते हैं या ड्राइविंग लाइसेंस, वोटर आईडी और अपना पासपोर्ट। तो ये चार चीज़ें वही चीज़ें हैं जो यूपी टेट में मांगी थी। फोटो पहचान पत्र संख्या भरनी है यहाँ यहाँ पर और अपनी फ़ोटो अपलोड करें। तो आपको फ़ोटो अपलोड करनी है विद सिग्नेचर, ये ध्यान रखिएगा। सिग्नेचर के साथ ऐड करनी है। आपने यूपी टेट में बहुत से अभ्यर्थियों ने सिग्नेचर छोड़ दिया था, लेकिन ना छोड़ें। तो आपको एक बॉक्स बनाना है प्लेन पेपर पर और नीचे भी एक बॉक्स बनाना है। तो यहाँ पर आपको फ़ोटो पेस्ट करना है, फिर नीचे आप सिग्नेचर कर दीजिए और इन दोनों को मिलाकर आप स्कैन कर लीजिए। तो स्कैन करने के बाद आपका जो फाइल है वो 20 केबी से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए, ये भी आप ध्यान रखें। जो फाइल है वो 20 केबी से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए और ब्राउज़ कर कर इसको अपलोड कर लें। सारी प्रविष्टियों को एक बार ज़रूर ध्यान से देखें, एक एक स्पेलिंग चेक करें, कोई भी गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। जब आप कंफर्म हो जाएं तब नीचे यहाँ टिक करें, कोड दिया गया होगा उसको फिल करें और सबमिट कर दें। तो यहाँ आप देख सकते हैं क्या-क्या फिल करना है। जैसे आपको बताया नाम वगैरह, लिंग में फीमेल या मेल भरना है, वर्ग में general S C S T O B C भरना है, विशेष आरक्षण कोड आपको handicap, visually impaired, hearing impaired, orthopaedic, तो ये आपको फिल करनी है चीज़ें। विषय वर्ग साइंस और आर्ट जो आपको बताया, फोटो पहचान पत्र में यह पहचान पत्र आपके पास होंगे ही अगर आपने यूपी टेट में अप्लाई किया है तो। Driving licence, voter ID card, PAN card and passport. तो और प्राप्त की गई प्रशिक्षण योग्यता में ये ये योग्यता है जो आपको फिल करनी है, जो आपने प्रशिक्षण योग्यता पास की है। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किस तरह से फॉर्म फिल करना है। बस आपको ये ध्यान रखना है, बस कोई भी गलती आपसे ना हो ये फॉर्म फिल करते समय। अभी के लिए इतना ही। कोई भी न्यूज़ होगी यूपी टेट से संबंधित, Sahayak shikshak bharti से संबंधित, तो आप तक पहुंचती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन प्रेस करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अभी के लिए इतना ही। Bye bye, take care and thanks for watching.